om shanti. आज का अव्यक्त इशारा, बाबा कहते आपके शब्दों में मधुरता हो लेकिन अंदर समाई हुई अथॉरिटी हो। शब्दों में मधुरता हो लेकिन साथ में अथॉरिटी भी उतनी ही होनी चाहिए। साथ ही साथ रहम दिल वाली भावना भी हो, रहम दिल वाले शब्द भी हों। बैलेंस चाहिए एकदम, है ना। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक माँ होती है तो यदि अपने बच्चे की पालना वो लव एंड लॉ दोनों का बैलेंस रख के करती है तो जीवन में उसे सफलता मिलती है, स्वयं को भी तो बच्चे को भी। यदि लवफुल ही रहे, स्नेह वात्सल्य से ही व्यवहार हमेशा हमेशा करे, है ना। और तो कई बार क्या होता है कि बच्चा जब देखता है कि माँ कुछ कह नहीं रही है तो फिर वो अपनी गलतियों को रियलाइज़ नहीं कर पाता। तो उसके लिए हमें क्या करना है, जब बच्चा कुछ ऐसे ऐसी बातें ऐसे काम करे जो आपको पसंद नहीं है, नियम कायदों के बाहर है, तो थोड़ा सा उसको सिखाने के लिए भले आंख भी दिखानी पड़े। अंदर में तो स्नेह ही समाया रहे लेकिन शब्दों में, बोल में थोड़ा अथॉरिटी भी होनी चाहिए, है ना। तो बच्चे को समझ रहेगी, शिक्षा मिलती रहेगी और जीवन में उसके सुधार आता रहेगा। तो ये था एग्जाम्पल, लेकिन हमने अपने प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसे चलना है, लव एंड लॉ का बैलेंस रखते हुए, ताकि हम सदा ही निर्विघ्न होकर के जीवन में चलें। ठीक है। तो बाबा कहते आप जो बोलते वही स्वरूप में हो ना। नम्रता, स्नेह, मधुरता, सत्यता आदि गुण जब जीवन में धारण होंगे तब बाप को प्रत्यक्ष करने की सेवा कर सकेंगे। ठीक है। और बाबा ने आज किन किन गुणों पे ध्यान खिंचवाया? नम्रता, वो तो हम कल भी अभ्यास कर रहे थे, आज भी करेंगे। स्नेह स्वरूप बन के रहेंगे, मधुरता भी चल रही है, हम वो भी बहुत दिन से प्रैक्टिस कर रहे हैं। सत्यता का गुण भी है ना। तो इन सब गुणों को हम दिन में आज प्रैक्टिकल करेंगे तो धीरे धीरे हमारे गुणों से, हमारे जीवन से बाबा की प्रत्यक्षता होनी शुरू हो जाती है। ओम शांति।